यहां मौत को छोड़कर कुछ भी कंफर्म नहीं है मिडल क्लास के लोगों को कभी भागे नहीं मानना चाहिए कभी नहीं अगर होता भी है तो भी नहीं मानना चाहिए दुनिया में सबसा इंबॉडन चीथ है डिरेक्शन धनश मेरे पास भी है राजन और थनश अर्जन के पास भी है बाण मेरे तुनियर में भी है और बाण उसके तुनियर में भी है पिल्दूस के पास बासुदेव जैसा सार्थी है साहब से सबहोध है बंदे से कुछ ना आई राई को परवत करे और परवतो राई दुनिया में सबसे इंपॉर्डेंट चीज़ है डाईरेक्षिन जिसको भी मिल गई और समझ में आ गई बहुत लोगों को डाईरेक्षिन मिलती है समझ में नहीं आती है तेंदुलकर और कांबली दोनों के एक ही गुरू है रमाकांत आचरेकर माननिये श्री रमाकांत आचरेकर अब तो हमारे बीच है नहीं वो लेकिन एक आदमी किर्गेट का खुदा बन गया भगवान और दूसरा आदमी तमाम योगिता होने के बावजूद गुमनामी के अंधेरे में खो गया मैंने कहा न कि इस दुनिया में सभी योग्य है कोई अर्जुन है कोई कर्ण है और आमतोर पर ऐसा देखा गया है कि जिसको दुनिया बहुत योग्य मानती है यह देखिए वो असमाल है जीवन में यह बात लोगों को बड़ी परिशान करती है बहुत हैरान करती है कि ऐसा क्यों है यार कि एवरेट चमता का आदमी अब कर्ण के सामने अर्जुन 99.2% 10 प्लस 2 90 परसेंट और यह आदमी जीत रहा है यह बात आपको आश्र चाकित नहीं करती और यह यही नहीं है कहानी में यह जीवन में भी है कि दुनिया में जो कम योग गिता के लोग हैं उन्होंना बड़ी जबर्दस जबर्दस जगह बनाई है क्यों है ऐसा क्योंकि जो भी संदेह के सहारे चलेगा संदेह जिसको भी अपने कामों पर डाउट है इसका सार्थी कौन है संदेह मन शल्य इनका सार्थी कौन है चैतन कॉंशियस पर जीवन में यह देखो कि तुम्हारा सार्थी कौन है और जीवन हंड़िट परसेंट रिस्क है यहां मौत को छोड़कर कुछ भी कंफर्म नहीं है और नाइंटी एट परसेंट लोग इस दुनिया में हर चीज का कंफर्मेशन चाहते हैं अब बस यह परिशान है दो परसेंट रिस्क लेते हैं और जब यह दो परसेंट उपलबदी की उचाईयों तक पहुंच जाते हैं तो यह अठान पर नभे परसेंट अपने आपको सांतों ना देता है कि अरे भया भाग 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 के बली हैं भैया अशिरवात मैं मनता हूं पर्मात्मा का भाग तो मैं मानता ही नहीं नहीं मैं कर्म के सद्धान पर प्रभु के आशिरवात को मानता हूं भाग जैसी कोई चीज होती ही नहीं भाग्य सिर्फ एक बहाना है यह 98 परसेंट लोगों को अपने आपको डिफेंड करने का ऐसा मैं मानता हूं हो सकता है मैं गलत हूं मैं इस बात से इंकार नहीं कर सकता लेकिन हम जैसे लोगों को भाग नहीं मानना चाहिए मिडल क्लास के लोगों को कभी भाग नहीं मानना चाहिए कभी नहीं मानने ही नहीं नहीं चाहिए अगर होता भी है तो भी नहीं मानना चाहि क्योंकि हमारे पास खोने को कुछ है ही नहीं हमारे पास क्या था हमारे पिता जी डाक खाने के बाबू थे हम दो कमरे के मकान में रहते थे हमारे पास खोने को ही क्या था लेकिन हमारे पास पान्यों को पूरी दुनिया थी, इसको हावी मत होने दीजे, नहीं तो कितना भी योग व्यक्ति होगा, कुछ कर नहीं पाएगा सर, जो भी संदेह के सहारे चल रहा है, जो भी मन के सहारे चल रहा है, तभी तो कबीर ने का, साहब से सब होत है, बंदे से नहीं, राई को परवत करे और परवत को राई